नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का सरकारी टुडे नियूस के ओफीशल इडूपचनल में दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी कुश कबरी है क्योंकि SDFC बेंक में आ चुकी है नई भरती जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SDFC बेंक भरती 2022 के बारे में जिसकी नई भरती की सुचना जारी हो चुकी है दोस्तों SDFC बेंक की तरफ से जो भरती निकाली जारी है यहाँ पर आपकी कोई भी एक्जाम नहीं होगी बिलकुल सीधी भरती है बिना परिक्षा की और दसवी कक्षा पास से ले करके बारवी कक्षा और ग्रेजट पास सभी अभ्यारती जो है आविदन कर सकते हैं इस भरती के लिए और दोस्तों यहाँ पर आपसे कोई भी फरम फीस नहीं ली जारी है All over India की ये जॉब है सभी male of female candidates तो है apply कर सकते हैं तो दोस्तो apply जरू किजिएगा लेकिन उससे पहले वीडियो को last तक जरू देएगा क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको इस vacancy की पूरी जानकाई देंगे step by step तो जल्दी से वीडियो को like कर दें दोस्तों में ज़्यादा स्यादा शेर करें रोजना सिपरकान नई विक्रिंसी के अपडेट के लिए चैनल को आज ही subscribe करें और बेल आइकन जरू दबाएगा तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करें है SDFC बेंक भरती 2022 के बारे में आप से कोई भी फोरूम फीस नहीं ली जारी है विल्कुल फ्री में आपको अपलाए करना होगा डारेक्ट भरती है सालरी आपको 32,000 रुपे प्रतीमा मिलेगी और पूरे भारत से सभी अभ्यारती आविदन कर सकते हैं male और female यानि कि भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रेते हैं तो आप सभी लड़के और लड़कियां आविदन कर सकते हैं चली दोस्तों इस भरती के लिए आविदन कैसे करना है वो पूरी जानकरी आपको देते हैं साथी साथ इस भरती की पूरी जानकाई देंगे तो दोस्तो अधिक जानकरी और अपलाई करने का लिंक मिलेगा आपको सरकारी-todaynews.com की ओफिशल वापसाइट पर आज ही वापसाइट पर जाएं भरती की जानकरी ले और अपलाई करें आप चाहें तो दोस्तो गूगल में भी सर्च कर सकते हैं जैसा कि दोस्तो आप देसकते हैं हम आचुके हैं सरकारी-todaynews.com की ओफिशल वापसाइट पर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SDFC बेंक भरती 2022 के बारे में अलग-अलग पदों पर अलग-अलग डिपार्टमेंट से भरती आ चुकी है administration के पद है analytics के पद है assistant manager के पद है branch manager के पद है और आप दिशते हैं यहाँ पर clerk के पद है collection officer के पद है customer service executive के पद है manager के पद है head of operation के पद है PO के पद है sales में है, marketing में है, engineer के है काफी सारे पद है 11,000 से अधिक पदों पर यह भरती की सुचना चारी हो चुकी है freshers और experience दोनों ही candidates apply कर सकते हैं apply के वल आपको online करना होगा chain परकरिया में के वल आपका interview होगा SDFC bank के rules के मताबिद आपको salary भी मिलेगी job location पुरे भारत की है वहीं उमर सीमा जो है कम से कम अठरा है और maximum जो है 50 साल है application fees जो है general OBC, SC, ST सभी के लिए बिल्कुल free है education qualification दसभी पास से ले करके बारवी पास और graduate पास सभी candidates apply का सकते हैं आवी दन करने का link के रहा है यहाँ पर आपको click करना है आप सिधा SDFC bank के career portal परा जाएंगे और यहाँ पर इस image पर आपको click करना है तो यहाँ पर click करते हैं आप सिधा नई page परा जाएंगे जिसा कि दोस्तों आप से 12,500 पद यहाँ पर जारी हो चुके हैं अलग-अलग पदोग पर यह भरती है यहाँ पर पूरी भरतियों की जानकारी है अलग-अलग location है और यहाँ पर experience की बात करते हैं तो आप दसकते हैं आपर काफी तरह यह सी वेकेंसी जिसके लिए फ्रेशर के इंडिएट्स भी apply कर सकते हैं यहाँ पर आपको क्लिक करना है जिस पत के लिए आप अपलाई करना चाहते हैं पूरी की पूरी job description आपके सामने आ जाएगी उसको आप पढ़ लीजेगा समद लीजेगा और apply करने का बटन यह रहा यहाँ पर आपको क्लिक करना है और new user पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपका जो resume है वो upload करना है प्रिवीव करना है आपको प्रोफाइल को complete करना है simply आपको इसी प्रकार apply करना है एक एक पोस्ट के लिए आप apply कर सकते हैं इस प्रकार ठीकिए तो वीडियो चलाओ लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जहीं जे भारत